सभी को नमस्कार दोस्तों, आज UPSC economy एग्रीकल्चर सीरीज में चैप्टर पढ़ने वाले हैं food processing industry से जुड़ा हुआ। हाँ, ये हमारा syllabus है भारत में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग और उस इसके अलावा इसके कार्य क्षेत्र, इसका महत्व है और डाउनवर्ड और अपवर्ड जो होता है, अपवर्ड और डाउनवर्ड आप कह सकते हो, इसके लिंकेजेस और Supply chain से जुड़ा हुआ। तो syllabus सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जो हम पढ़ रहे हैं syllabus क्या है और ये इस सीरीज में कौन सा वीडियो टेंथ lesson है इसमें। तो इससे पहले आप देखना चाहो तो नौ lesson हम पढ़ चुके हैं। बहुत इंपॉर्टेंट lesson है जो आपके प्री और मेंस के एग्जाम दोनों में काम आने वाले हैं। यह आपने syllabus देख लिया और इसके क्वेश्चन लगातार आए इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे 2022 में क्वेश्चन आया कि भारत में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग के कार्य क्षेत्र, महत्व और उसका सविस्तार वर्णन करना है। देखो क्वेश्चन क्या है, खाद्य उद्योग के कार्य क्षेत्र और महत्व है। syllabus में क्या लिखा हुआ है, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग, कार्य क्षेत्र और महत्व है। यदि आप टू दी पॉइंट syllabus कर लेते हो तो जितने भी क्वेश्चन आपके दायरे में होंगे, इस बात को समझ लो कि UPSC ज़्यादा कुछ नहीं कर रहा है, बस उन्होंने जो एक syllabus दिया, एक रोड मैप दिया, उस पर चलने के लिए बोल रहा है। सही से उस पर चलने की कोशिश करो अनुशासन के साथ में। एक और क्वेश्चन 2020 में भी आया है कि देश में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग की चुनौतियाँ क्या हैं, क्या समस्या हैं और उसके अवसर क्या हैं, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग को प्रोत्साहित कर कृषकों की आय में पर्याप्त वृद्धि कैसे की जा सकती है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, ऐसा है नहीं कि इनमें बहुत ज़्यादा आपको गहराई वाली knowledge चलिए चाहिए, सिंपल सिंपल चीज़ें इसमें पूछ रखी है। इसके अलावा यदि क्वेश्चन देखें 2019 में, देखो लगातार क्वेश्चन है 2019, 20, 22 लगातार क्वेश्चन पूछ रखे हैं कि खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र की चुनौतियों के समाधान, वही सेम क्वेश्चन रिपीट हुआ वापस। इसके अलावा फल, सब्जी और खाद्य पदार्थों की आपूर्ति श्रृंखला का एक क्वेश्चन पूछ रखा है जिसमें सुपर बाजार की भूमिका, कई बार ये करंट अफेयर में आर्टिकल आते हैं इसके, तो ये करंट अफेयर में ज़्यादा चीज़ें आपको करनी चाहिए। जैसे फूड इंडस्ट्री जो है, किसानों से डायरेक्ट सुपर बाजार जो होते हैं, आजकल आपने देखा होगा बहुत सारे बड़े एक ही जो बिग बाजार टाइप के होंगे, ठीक है, किसानों से डायरेक्ट क्या करते हैं, प्रोडक्ट खरीदते हैं और फिर उन पर जो भी है फूड प्रोसेस करके उसकी मार्केट में डायरेक्ट सप्लाई करते हैं, तो इनकी भी बड़ी भूमिका होती है। तो सुपर बाज़ारों की एक तो बड़ी भूमिका उस समय जैसे 2018 में आया था, उस साल ये चर्चा में रहा था। उस साल जैसे food processing industry में डायरेक्ट जो एफडीआई उसमें भी काफ़ी ज़्यादा चर्चा में चल रही थी, तो इस पर खूब सारे आर्टिकल आए थे। तो एक चीज़ आप नोटिस करना, चिंता मत करना, जैसे आज आप सुपर बाजार वाला ये मुद्दा पढ़ोगे तो इसके आसार कम है कि ऐसे क्वेश्चन आएंगे। क्वेश्चन कैसे आएंगे, दोबारा सीधी कोई चर्चा में रहा, food processing industry को लेकर बड़ी चीज़ें चर्चा में रही। जैसे आपने ऑपरेशन टॉप्स पढ़ा होगा ना, टमाटर वाला और ये आलू का, ठीक है, उसमें food processing industry चल रही है, मेगा फूड पार्क की आपने पढ़े होंगे, तो ऐसे क्वेश्चन दोबारा से आएंगे। तो syllabus आपको क्या होगा, स्टैटिक पार्ट आपको समझाएगा कि food processing industry कैसे काम करती है, उसमें कौन से बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज होते हैं या कौन से उसके कार्य क्षेत्र होते हैं, कौन सी अपॉर्चुनिटी और चुनौतियाँ उसमें हैं। लेकिन साथ में जो नई चीज़ें आएगी वो भी इसमें आएगी, आप समझ चुके हो। आते हैं हमारे मूल टॉपिक पर, खाद्य प्रसंस्करण पर। खाद्य प्रसंस्करण का सामान्य अर्थ क्या है? तो खाद्य प्रसंस्करण का सामान्य अर्थ क्या होता है, एक सिंपल समझो कि जैसे कोई किसान है, गेहूं उपजाता है या कोई अन्य चीज़ें उपजाता है, तो मतलब आप इस ये मान सकते हो कि किसान से डायरेक्ट जो कच्चा माल होता है, कच्चे माल से लेकर उपभोक्ता तक कोई तैयार माल पहुंचता है तो वो वो काम किसका है, फूड प्रोसेस का होता है, food process industry का होता है। एकदम ये सिंपल परिभाषा है कि जैसे कोई किसान है, उसके खेत में गेहूं होता है, तो किसान गेहूं उपजाने की जो प्रक्रिया करता है, साथ में कैसे, मतलब आप ये मानो कि जैसे गेहूं है, गेहूं का फिर आटा बनेगा, आटे से फिर ब्रेड बनेगी या बिस्किट बनेगा या और कोई चीज़ें बनेगी। तो कैसे हमने जो रॉ मटेरियल है उसका प्रोसेस करके हमने एक ऐसा वैल्यू एडेड करके एक ऐसा उत्पाद बनाया जो अंतिम उपभोक्ता तक काम आता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, खाद्य प्रसंस्करण कहते हैं। ये बहुत ही सामान्य परिभाषा जो हमें समझनी चाहिए। जैसे यहाँ पे लिखा है, कृषि व सहायक क्षेत्रों के कच्चे उत्पादों का प्रसंस्करण कर उनका मूल्यवर्धन की प्रक्रिया को खाद्य प्रसंस्करण कहते हैं। बहुत ही सिंपल समझो, गेहूं है, गेहूं का बना आटा, आटा से क्या बनाया बिस्किट, बिस्किट या ब्रेड बनाई। तो ये क्या हमने गेहूं का फूड प्रोसेस कर दिया, हमने कुछ वैल्यू आटे आटे में क्या किया, हमने चीनी मिलाई या कुछ ड्राई फ्रूट फ्रूट मिलाई, तो हमने वैल्यू एड करके इसको मार्केट में सप्लाई कर दिया। तो इसका प्राइस जहाँ पे मतलब बीस रुपये पर के जी था, ये इसका प्राइस बढ़ के सौ रुपये पर के जी हो जाएगा। तो हमने वैल्यू एडिशन कर दिया इसमें, और इसकी जो लाइफ है वो भी बढ़ जाएगी, यानी इसको पैकेजिंग कर देंगे और उपभोक्ता इसको आराम से कई समय तक इस्तेमाल करेगा। तो ये क्या कहलाता है, food processing industry का पार्ट होता है। बहुत ही साधारण परिभाषा है, आराम से समझ सकते हो। जैसे इसमें कृषि, पशुपालन, मत्स्य पालन, बागवानी उत्पादों को क्या कर सकते हैं, श्रम शक्ति और आधुनिक मशीनों को द्वारा पैकेजिंग करके आदि को हम के माध्यम से लंबे समय तक चलने के लिए मतलब बदलने की प्रक्रिया करते हैं। लंबे समय तक ये खाद्य उत्पाद काम आ सकते हैं। यही क्या कहलाता है, फूड प्रोसेसिंग कहलाता है। अब इस उद्योग का बहुत बड़ा महत्व होता है। बहुत बड़ा महत्व क्या है कि खाद्य प्रसंस्करण उद्योग आप जानते हो कि हाँ, मतलब इसका कार्य क्षेत्र भी हम कह सकते हैं और इसका महत्व भी है। food processing industry का आप कार्य क्षेत्र की यदि बात करें तो बड़ा होता है कि जैसे एक तरफ हम खाद्यान्न की बात करें, जैसे किसान गेहूं चावल उपजाता है, इनका भी बड़ा क्षेत्र होता है। साथ में पशुपालन, डेयरी उद्योग होता है, और इसके अलावा मत्स्य है, पोल्ट्री है, बकरी पालन है, पशुपालन, बहुत सारी चीज़ें इसमें आ जाएगी। तो इसका कार्य क्षेत्र बहुत बड़ा होता है और इसके अंदर जब कार्य क्षेत्र बड़ा होता है तो इसके कई सारे फंक्शन इसमें काम करेंगे। फंक्शन कैसे काम करेंगे, किसान से लेकर अंतिम उपभोक्ता तक कितनी एक सप्लाई चेन की प्रक्रिया होती है, तो काफ़ी बड़ा क्षेत्र होता है, तो ये आपको मालूम होना चाहिए। तो खाद्य, भारत में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग का महत्व क्यों इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, ऐसे क्वेश्चन पहले भी आए। इसलिए महत्व है कि ये रोजगार मतलब ये सेक्टर जो है पंद्रह मिलियन प्रत्यक्ष और चालीस मिलियन अप्रत्यक्ष रोज रोजगार देता है और देश की जीडीपी में इसका आठ प्रतिशत योगदान है। जैसे अभी हम क्वेश्चन कर रहे थे तो आपके पास इंट्रोडक्शन में ऐसा पॉइंट होना कि food processing industry या फूड प्रोसेसिंग जो उद्योग है उसका हमारी जीडीपी में आठ से नौ प्रतिशत योगदान है। तो आप एक दो लाइन में आपने अच्छा सा इंट्रोडक्शन दे दिया उसके दृष्टिकोण से, या थोड़ा सा और ऐड कर सकते हो कि रोजगारों में प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से चालीस मिलियन अधिक रोजगार इसमें प्राप्त है। इसके अलावा इसके खाद्य बाजार में हम इसका योगदान देखें तो पैंतीस प्रतिशत इसकी हिस्सेदारी है। साथ में सबसे बड़ा मुद्दा क्या है, आप जानते हो हमारे देश में खाद्य सुरक्षा और खाद्य मुद्रास्फीति हमेशा चर्चा में रहती है कि यदि food processing industry जो अपने स्केल पे काम करे तो लोगों तक सस्ता खाद्य उत्पाद पहुंचेगा, चाहे दूध हो चाहे आप बटर डेयरी कुछ भी आप ये देख सकते हो चीज़ों को। तो ये डिपेंड करेगा किस पर, food processing industry पर डिपेंड करेगा कि हमारी खाद्य सुरक्षा। और ये भी जानते हो कि यार खाद्य उत्पाद बहुत ज़्यादा आते हैं तो खाद्य सुरक्षा का मामला यहाँ बनता है। इसके अलावा खाद्य उत्पाद हम निर्यात भी करते हैं, निर्यात करेंगे तो बाहर से पैसा आएगा, पैसा आएगा तो हमारा चालू खाता घाटा कम हो जाएगा, या हम कह सकते हैं भुगतान संतुलन में पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। इस क्षेत्र में कुल औद्योगिक निवेश का दस परसेंट पार्ट, यानी निवेश भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। इंडस्ट्री में जितना निवेश हो रहा है उसका दस परसेंट भाग किस में निवेश हो रहा है, food processing industries में निवेश हो रहा है, ये भी इंपॉर्टेंट है। ये कृषि उद्योग के मध्य कड़ी है, बिल्कुल ये कड़ी है एकदम। आप कह सकते हो कि कैसे मतलब कच्चे पाल, कच्चे माल को हम क्या करेंगे प्रोसेस करके कैसे इसको एक विनिर्माण सेक्टर को एक बड़ा रूप दे सकते हैं। इसके अलावा कृषि क्षेत्र की वृद्धि का इंजन है, बिल्कुल सही है, क्योंकि कृषि सेक्टर में आप जानते हो कृषि सेक्टर की आय कैसे बढ़ेगी, यदि वैल्यू एडिशन होगा, नई नई कंपनी आएगी, उनमें प्रतिस्पर्धा होगी फूड इंडस्ट्री को लेकर, तो किसानों की आय भी कहीं ना कहीं इसमें वृद्धि देखी जाएगी। हाल ही में देखा भी जा रहा है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग हो रही है, डायरेक्ट कंपनियाँ किसानों से कॉन्ट्रैक्ट कर रही है कि जो भी चीज़ें आप उपजा रहे हो जैसे गेहूँ, आलू, टमाटर, आप डायरेक्ट उनको बेच सकते हो तो उनका एक अच्छा प्राइस उनको मिल सकता है। तो इसमें कहीं ना कहीं प्रतिस्पर्धा आएगी और किसी भी क्षेत्र में यदि प्रतिस्पर्धा आती है, सकारात्मक उसमें प्रतिस्पर्धा देखने को मिलती है, तो सबको, सभी सेक्टर से जुड़े हुए लोगों को उससे फ़ायदा मिलता है। इसके अलावा ग्रामीण क्षेत्रों की आय व विकास, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि आप ये जानते हो ना कृषि कहाँ पे होती है, गाँव में होगी, खेतों में होगी, तो गाँव में बहुत सारे लोग प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से इनसे जुड़े हुए हैं, इनकी आय में योगदान होगा। यदि हम बात करें कि हमारे देश का सस्टेन डेवलपमेंट होना चाहिए, कैसे होगा, तो गाँव का विकास करो, ठीक है। महिला सशक्तिकरण, आप जानते हो, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर देखें, दूध पालन की, यदि दूध उत्पादन की बात करें तो पशुपालन आएगा। पशुपालन में आप जानते हो लगभग पशुपालन में मैं अपने आसपास के रेशियो बताऊं तो यहाँ पे यह है कि 99% महिलाएं पशुपालन करती है, या दूध निकालने का काम हम कह सकते हैं एग्जाम्पल देखकर। पुरुष मतलब खेत में ज़्यादा काम करते हैं, लेकिन महिलाएं दूध मतलब जो भेड़ पालन है उनमें ज़्यादा काम करती है या पशुपालन में ज़्यादा काम करती है। तो ज़्यादातर मतलब रेशियो ऊपर नीचे हो जाएगा, लेकिन एक ओवरऑल आइडिया ये लगता है कि मतलब महिला सशक्तिकरण में बड़ा योगदान है, ठीक है। और कृषि विविधता, कृषि विविधता आएगी बिल्कुल, क्योंकि अलग-अलग कोई भी ऐसा क्षेत्र कृषि का जिसमें ये होता है कि food processing industry उस सेक्टर में स्थापित है, तो जो उसका रॉ मटेरियल होता है उसको ज़्यादा लाभ मिलता है, तो किसान ऐसी फसलें ज़्यादा उगाएंगे जिसमें उनको ज़्यादा कीमतें मिलती हो। जल्दी खराब होने वाली खाद्य पदार्थों का संरक्षण करता है, बिल्कुल सही बात है। आपको पता है हमारे देश में हर साल लाखों टन, लाखों टन या एक लाख, एक लाख करोड़ से अधिक, मतलब ऐसा एक डाटा है कि उसमें हमारी के जो फल सब्जियां वो ख़राब हो जाती है। लगभग इसमें आता है कि एक तिहाई डाटा ये भी रहता है कि जितना भी हम फल सब्जियां फूल जितने भी उपजाते हैं उसका एक तिहाई ख़राब हो जाता है। क्यों ख़राब हो जाता है? उसमें कई सारी सप्लाई चेन या फूड इंडस्ट्री की समस्याएं हैं।
स्वास्थ्य और पोषण का स्तर, आजकल लोग बहुत ज़्यादा जागरूक हो रहे हैं और अच्छा खाना खाना चाहते हैं, तो food processing industry का इसमें बड़ा रोल होता है कि जो भी वो खाना बना रहे हैं उनका किस प्रकार उनकी लैब टेस्टिंग करते हैं, किस प्रकार उनमें अच्छे स्वच्छता के और सुरक्षा के मानक होते हैं। इससे एक फ़ायदा भी मिलता है कि food processing industry यदि सही से काम करती है तो निर्यात भी अच्छा होता है, क्योंकि आप वेस्टर्न कंट्रीज़ के मानक जानते हो कि कई बार यहाँ भारत से कोई वहाँ पे आइटम जा रहा है, जैसे कोई डेयरी प्रोडक्ट है या मीट प्रोडक्ट है, तो उसमें कई बार वो गलतियाँ निकालते हैं कि आपके प्रोडक्ट में ये पेस्टिसाइड है, ये समस्या है, तो हमारा जो निर्यात है वो भी प्रभावित होता है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा ये food processing industry ऐसी है कि इसमें नए नए हमेशा क्या होते हैं, इनोवेशन होते रहते हैं। आप ये जानते हो कि दूध का बटर बनाया, दूध से हमने केक बनाया, क्रीम बनाई, नए नए और प्रोडक्ट उसमें नए नए ऐड होते जाते हैं, नई नई चीज़ें ऐड ऑन होती है, तो उसमें नए नए रोज़गार और आर्थिक क्रियाओं के अवसर निकलते हैं, ये बता सकते हो। इसके अलावा इस उद्योग में संभावनाएं कितनी, भारत में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग में विकास की कितनी संभावनाएं हैं, ठीक है, इसकी संभावनाएं हम देखते हैं। तो विकास की संभावना यदि हम देखें डायरेक्ट ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे और अपने जो नोट्स हैं आपको सेम टू सेम ऐसे लिखेंगे कि आपको ऑलरेडी एक बना बनाया मॉडल आंसर मिल रहा है, नोट्स नहीं मिल रहे हैं, आपको एक मॉडल आंसर मिल रहा है। इसको सही से रफ कॉपी में प्रैक्टिस करके डायग्राम की, डाटा की सही से याद करके एग्जाम में चिपका दो एकदम, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि भारत में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग के विकास की संभावनाएं, इसमें संभावनाएं क्या है कि एक तो हम देख रहे हैं कि क्या संभावना है। आप ये देखो कि भारत में food processing industry क्या मतलब अच्छी प्रगति कर सकती है, हमारे पास ऐसा क्या है कि food processing industry बहुत ज़्यादा ग्रो कर सकती है, ये सेक्टर बड़ा हो सकता है, तो संभावना तो है। एक तो आप ये जानते हो कि जैसे हमारे देश की बात करें, एक तो देखो ये पॉइंट अच्छा है, घरेलू मांग की बात करें कि किसी भी देश के अंदर इंडस्ट्री कैसे काम करेगी यदि उस इंडस्ट्री का प्रोडक्ट की मांग होगी। तो हमारे पास तो इतनी जनसंख्या है <laughs> कि बाहर हमें ज़्यादा जाने की आवश्यकता नहीं। जैसे चीन है, चीन का बहुत सारा प्रोडक्ट वहाँ के लोग ही खरीद लेते हैं, तो अभी हम थोड़े दिनों में हम भी टॉप पे हो जाएंगे जनसंख्या के मामले में। तो घरेलू मांग बहुत इंपॉर्टेंट है, घरेलू मांग इंडस्ट्री के चक्कर को बढ़ाती है, निवेश को बढ़ाती है। आप ये जानते हो पूरा इकोनॉमी का साइकिल चल सकता है इससे। और इसके साथ में उत्पादन उपभोग, यानी हमारे पास बहुत सारी कृषि जो प्रोडक्ट है बहुत ज़्यादा उनका उत्पादन हो सकता है, उपभोग भी हम बहुत ज़्यादा करते हैं, निर्यात का भी एक अच्छा दृष्टिकोण है। तो इसके दृष्टिकोण से हम पांचवा बड़ा उद्योग हमारा ये है, ठीक है, इसमें आप ये बता सकते हो। बहुत सारे और अपॉर्चुनिटी क्या है, हमारा देश इतना बड़ा है कि इतना भौगोलिक विस्तार है हमारे देश का कि इसमें जलवायु की बहुत ज़्यादा विविधता होती है, मिट्टी की विविधता होती है, वर्षा की भी अलग अलग विविधता ये मिलेगी। इससे क्या होगा, खाद्य विविधता भी होगी, यानी लोगों के खाने की भी विविधता होगी। दूसरा जो कृषि उत्पादन या पशुपालन होगा उसकी विविधता होगी। आप नॉर्थ में जाओगे तो कैसे मतलब वहाँ का पशुपालन होगा, कृषि होगा, साउथ में जाओगे अलग होगा, नॉर्थ ईस्ट में अलग टाइप का होगा। आप ये जानते हो हिमालयन रीजन या पहाड़ी क्षेत्रों में ज़्यादातर फल फूल ऐसी चीज़ें ज़्यादा उगाई जाती है, तो उसका वहाँ की जो food processing industry किस प्रकार अलग से होगी, ठीक है। तो फल सब्जियों के उत्पादन में भी हमारा दूसरा स्थान, यानी हमारा प्रोडक्शन बहुत अच्छा है। तो जब हमारे पास रॉ मटेरियल है तो रॉ मटेरियल को हम क्या कर सकते हैं, अच्छे से प्रोसेस करके फूड इंडस्ट्री को आगे ले जा सकते हैं। और खाद्यान्न उत्पादन में निरंतर हमारी वृद्धि जारी है। इस साल का भी अनुमान है कि इस साल हमारा इतना करोड़ टन हमारे पास खाद्यान्न का भंडार होगा बहुत ज़्यादा। तो जैसे यदि हमारे पास सरप्लस है या अच्छे से मतलब हमारे पास खाद्यान्न होता है तो उसका हम क्या कर सकते हैं, उसको food processing industry में लगा सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास कृषि योग्य ज़मीन भी बहुत ज़्यादा है। विश्व में देखें तो हम इसमें मान सकते हो कि दूसरे स्थान पर है। इसमें 160 मिलियन हेक्टेयर हमारे पास कृषि योग्य भूमि है। सिंचाई का भी हमें हमारे पास काफ़ी ज़्यादा विस्तार है। मत्स्य उत्पादन में भी हम दूसरे स्थान पर है, तो मत्स्य उत्पादन इंडस्ट्री जो food processing industry है काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर रही है। शहरीकरण निरंतर मतलब शहरीकरण औद्योगिकरण हो रहा है तो डिमांड बढ़ेगी चीज़ों की। इसके अलावा पोषण युक्त खाद्य के प्रति लोगों की जन जागरूकता आजकल बढ़ रही है, लोग स्वास्थ्य को लेकर जागरूक हो रहे हैं, तो वो ऐसा न्यूट्रिशन वाला भोजन खाना खाना चाहेंगे, तो इसमें फूड इंडस्ट्री आगे जा सकती है। आजकल आप जान रहे हो ऑर्गेनिक फूड काफ़ी ज़्यादा प्रचलित हो रहा है, सब्जियों में, फल फ्रूट में, वो काफ़ी महंगा भी बिकता है, ठीक है। इसके अलावा इसमें जो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश है उसमें सौ प्रतिशत अनुमति दे दी इस सेक्टर में, तो इसमें और गुंजाइश है कि बाहर से भी जो कंपनियां हैं पैसा लगाएगी हमारी इंडस्ट्री में। इसके अलावा पशुधन के मामले में भी हम विश्व में प्रथम स्थान पर है। खाद्य पदार्थ उत्पादन चीन के बाद दूसरे स्थान पर है। सस्ता श्रम संस्थागत, यहाँ पे एग्जाम में आपको लिखने होते हैं पाँच से सात पॉइंट आठ पॉइंट, मैंने यहाँ पे भरपूर पॉइंट लिख दिए हैं, कुछ याद रहेंगे लिख देना आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद में इस इंडस्ट्री से जुड़ी बहुत सारी चुनौतियाँ भी हैं, समस्याएं भी हैं। चुनौतियाँ समस्या कौन सी हो सकती है? एक तो ये कि हमारे पास जो जितनी भी फूड इंडस्ट्री है वो ज़्यादातर कौन सी है, असंगठित क्षेत्र में होती है। असंगठित क्षेत्र का मतलब होता है, एक तो संगठित होता है, एक असंगठित होता है। संगठित का मतलब होता है जैसे उसमें प्रॉपर वे में चीज़ें काम करती है, एक प्रबंधन सही होगा, उसमें स्किल वाले लोग काम करेंगे, उनका प्रॉपर वे में मैनेजमेंट होगा हर चीज़ों को लेकर, वो अपने डाटा देखेंगे, एनालिसिस करेंगे क्या चल रहा है, कितना प्रॉफिट हो रहा है। लेकिन असंगठित क्षेत्र की बात करें तो ऐसा कुछ नहीं होता। जैसे गांव में आपने देखा होगा कुछ कुटीर फूड इंडस्ट्री के उद्योग मिल सकते हैं आपको, ज़्यादातर मिलेंगे ऐसे कोई, जैसे आप देखा होगा कोई किसी ने अचार का, पापड़ का इनका लगा रखा है, तो इसमें क्या होता है ये पूरा फिर स्किल और स्केल पे काम नहीं करता, उससे जुड़ी बहुत सारी चुनौतियाँ होती है। तो ये आप बता सकते हो कि हमारे यहाँ अभी भी जितना मान सकते हैं जितनी इंडस्ट्री food industry उसमें क्या है पचहत्तर प्रतिशत किसमें काम कर रहा है, असंगठित क्षेत्र में काम कर रहा है। इसके अलावा आपूर्ति श्रृंखला की समस्याएं बहुत ज़्यादा है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो हमारे यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर है, सड़कों का विकास नहीं है, और फूड इंडस्ट्री में ये चाहिए हमें प्रशीतन वाले ट्रक चाहिए, वो बहुत ही कम मिलेंगे आपको। आजकल ऐसी ट्रेनें चलाने की बात की चल रही चल रही है। और इसके अलावा जैसे आपने ये देखा होगा कि नॉर्थ ईस्ट से जो जल्दी ख़राब होने वाले फल फ्रूट हैं या जो चीज़ें उनको भी उनको भी जो वायु परिवहन है उनके साथ जोड़ा जा रहा है, सरकार की योजना ऐसी है। और विपणन भंडारण की भी इसमें समस्या है। इसके अलावा संस्थागत ऋण की बात करते हैं, देखो इसमें भी बहुत सारे संकट आते हैं। बड़ी इंडस्ट्री के जो लोग होते हैं उनको आसानी से ऋण मिल जाता है, लेकिन जो हमारे असंगठित क्षेत्र की जो आप जानते हो कि इंडस्ट्री उनको ऋण नहीं मिल पाता है क्योंकि उनके पास ऐसे डॉक्यूमेंट ही नहीं होते हैं, ना उनका जीएसटी रजिस्ट्रेशन होगा। आजकल तो जैसे उद्यमी पोर्टल पर ऐसे ऑनलाइन कर सकते हैं, जीएसटी का भी रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन ले सकते हैं, सब्सिडी भी ले सकते हैं, सस्ता लोन ले सकते हैं। सरकार की बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट लिंक्ड आपने वो जो स्कीम सुनी होगी सब्सिडी, वो भी मिलती है, लेकिन जो हमारे असंगठित क्षेत्र के होते हैं उनके पास कुछ नहीं होता है, तो उनको ऐसा लाभ नहीं मिल पाता है, ठीक है।
इसके अलावा जैसे कौशल और प्रशिक्षण की भी इसमें कमी होती है। एकीकृत लिंकेज की बहुत सारी समस्या है, यानी फूड इंडस्ट्री सेक्टर में बहुत सारे सेक्टर काम करते हैं, कृषि से लेकर मिलिट्री जो परिवहन है, सब चीज़ें हैं, आगे फूड इंडस्ट्री है, फिर उनकी Supply chain है, उनके अंदर बहुत सारी समस्या आती है। रिसर्च और डेवलपमेंट और नवाचार की समस्या हमेशा रहती है, ये पॉइंट आप लगभग चीज़ों में इस्तेमाल कर सकते हो। प्रशासनिक जटिलताएँ होती है, जैसे फूड इंडस्ट्री जो है उसके लिए जो लाइसेंस लेना पड़ता है, चाहे उसमें लैंड यूज का होता है या कई बार इन्वायरमेंट मानक भी होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो काफ़ी उनमें देरी हो जाती है, लेकिन हमारी सरकार आजकल काम कर रही है, आप जानते हो एज ऑफ डूइंग में अच्छा प्रयास चल रहा है, ये सब समाधान में आएंगे बाद में, लेकिन ये समस्याएं भी है। गुणवत्ता और सुरक्षा संबंधी मानक, यानी हमारे पास अच्छे लैब ही नहीं है अभी तो, या मानव जो संसाधन चाहिए कि लैब टेस्टिंग करें इनकी, वो भी एक दिक्कत आती है। आप ये देखते हो जैसे हमारे यहाँ कई बार जो मिठाई की दुकानें होती है उस पर जांच होती है तो कितना मतलब जो भोजन है मतलब ख़राब पाया जाता है। ऐसे मानक और सुरक्षा के मुद्दे भी इसमें हमेशा रहते हैं, क्योंकि वो भी फूड इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ मामला है। और खाद्य उत्पादन क्षेत्र और प्रसंस्करण इकाइयों के मध्य अवस्थिति की समस्याएं होती है। जैसे हम हमारी बात करें तो हम क्या करते हैं, जैसे हम टमाटर, आलू या जो भी सब्जियां या क्या करते हैं जो गेहूं वगैरह उगाते हैं। अब food processing industry कहीं दूर स्थित है तो दोनों के बीच में एक तो परिवहन का खर्चा बढ़ जाएगा, लागतें बढ़ जाएगी, या जो चीज़ें आएगी उनके सड़ने की समस्या आएगी, या वाष्पीकरण वाष्पीकरण के कारण उसमें क्या होगा, जो भी माल होगा वो कम हो जाएगा। तो कई सारे संकट इसमें देखने को मिलेंगे। और खाद्य उत्पादन क्षेत्र प्रसंस्करण इकाई के मध्य स्थिति ये पॉइंट हो गया। खाद्य प्रसंस्करण में एकल राष्ट्र नीति, अलग अलग राज्यों की अलग अलग रणनीति है इसको लेकर, एक एकल राष्ट्रीय राष्ट्रीय नीति बन जाए इसको लेकर तो मजा आ जाएगा, ये भी आप बता सकते हो। इसके अलावा ये अवस्थिति का मामला बहुत अच्छा पॉइंट है, ये जो जीएस फर्स्ट का, वैसे जीएस फर्स्ट में भी आप जब टॉपिक पढ़ोगे तो ये सिलेबस में आएगा आपके इंडस्ट्री कि कोई भी इंडस्ट्री कहाँ स्थापित की जा सकती है, उसके कुछ मानक होते हैं। जैसे सबसे बड़ा मानक होता है उसका कच्चा माल। जैसे आप सपोज करो कि आपको टमाटर की जो केचप आता है ना, उसकी फूड इंडस्ट्री आपको बनानी है, ठीक है, और इसके लिए ये मानो कि जैसे टमाटर आपको कहाँ से आएंगे, आपकी Supply chain कैसी है, या तो आप उसी क्षेत्र में इंडस्ट्री स्थापित करो जहाँ पे टमाटर ज़्यादा होते हैं तो आपको फ़ायदा होगा, बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो ऐसे क्या होता है कि कोई भी इंडस्ट्री जब स्थापित की जाती है तो उसके कई मानक देखे जाते हैं, ठीक है, उसमें भी कई गुणागणित होती है। जैसे कच्चा माल की बात करें, जैसे आपने पढ़ा होगा कि कोई जो आयरन इंडस्ट्री है, लो एस की जो इंडस्ट्री है वो कहाँ स्थापित होगी, तो इसमें ये मानक होता है कि जहाँ पे लोहा कच्चे माल के रूप में मिल जाए या जहाँ पे कोयला मिल जाए, क्योंकि ये भारी पदार्थ होते हैं ना, इनको फिर ढोके आप दूसरी जगह ले जाओगे, इंडस्ट्री स्थापित करोगे तो आपकी परिवहन लागत बढ़ जाएगी, कई सारी समस्याएं। उसी तरह क्या होता है, फूड इंडस्ट्री जो होती है ना, उसमें भी ऐसे कारक चाहिए, कच्चा माल, यानी आपको बेकरी उद्योग लगाना है तो उसके लिए गेहूँ कहाँ से मिलेगा, आसपास में या दूर है, ठीक है, वो देखना है। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हम देखें, जैसे मेन चीज़ें देखें, भूमि चाहिए इसके लिए, ऊर्जा चाहिए, मतलब ऊर्जा वहाँ पे आसानी से सौर ऊर्जा आजकल तो हो रही है, लेकिन कई सारे टाइप की आप जानते हो कि जैसे आपको इंडस्ट्री स्थापित करनी है गाँव में, वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी या इनकी Supply chain की बातें हैं तो नुकसान हो जाएगा। वहाँ पे जलापूर्ति कैसी होनी चाहिए, परिवहन यानी कनेक्टिविटी वहाँ पे कैसी है, कुल मिला के। लॉजिस्टिक हब आजकल काफ़ी मुद्दे रहते हैं, लॉजिस्टिक यानी सब चीज़ें एक स्थान पे आके उनको Supply chain में जोड़ा जाता है उनको। और इसके अलावा वहाँ पे अच्छा ऋण की सुविधा है कि नहीं, बहुत सारे ऐसे कारक होते हैं, सस्ता श्रमिक या कौशल युक्त श्रमिक है कि नहीं, वो भी चीज़ें चाहिए। तो ये मानक ज़रूरी होते हैं किसी भी इंडस्ट्री को स्थापित करने में। और ये आप एन में देखोगे तो ऐसा एक डायग्राम आपको मिल जाएगा, उस डायग्राम को यूज़ में ले सकते हो ऐसे ही करके। आगे बढ़ते हैं। आगे जैसे अवस्थिति की हम बात करें तो इसमें आप चाहो तो ऐसा एक मैप भी बना लेना कि भारत के अंदर खाद्य प्रसंस्करण उद्योग कहाँ कहाँ अवस्थित है। जैसे मैं इसमें क्या होता है, मोटा मोटी आइडिया आपको नहीं रहे तो आप एक सिंपल मेथड भी अपना सकते हो। सिंपल मेथड क्या है कि जैसे आप इंडिया का मैप बना के आप बहुत सिंपल बनाना, जैसे आपको ये पता है कि यहाँ पे हरियाणा, पंजाब और उत्तर प्रदेश में क्या होता है, यहाँ पे पशुपालन बहुत अच्छा होता है, विशेषकर भैंसें या गायें, इनका पालन ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, कौन सी, यहाँ पे डेयरी उद्योग बहुत ज़्यादा मिलेंगे आपको, डेयरी उत्पाद पर आधारित मिलेंगे। राजस्थान का एग्जाम्पल देख के जैसे बीकानेर हमने केस स्टडी ली, बीकानेर एक ऐसा शुष्क प्रदेश है जहाँ पे एग्रीकल्चर कम होगा, ठीक है, तो वहाँ पे और क्या उपाय हो सकते हैं, तो यहाँ पे डेयरी बेस्ड इंडस्ट्री है। या फिर जैसे आपने देखा होगा कि वहाँ की बीकानेरी भुजिया का नाम सुना होगा आपने ना, यानी नमकीन प्रोडक्ट हो गए, तो ये भी food processing industry का एक बड़ा पार्ट होता है, ठीक है। तो आप ये हब के रूप में बता सकते हो कि भारत में अलग अलग रीजन में होंगे। जैसे आप साउथ इंडिया की ओर जाओगे, ठीक है, यहाँ पे तटीय क्षेत्रों की ओर जाओगे तो वहाँ मत्स्य उत्पादन अधिक पाया जाएगा। तो जो फिश से संबंधित food processing industry कहाँ पे होगी, ज़्यादातर तटीय क्षेत्रों की ओर होगी। इनलैंड रीजन में भी हो सकती है, क्योंकि भारत में हमारे काफ़ी ज़्यादा मत्स्य उत्पादन जो नदियाँ हैं स्वच्छ पानी में भी होता है। आप यदि बंगाल की तरफ जाओगे तो वहाँ पे फल सब्जियाँ या सब्जियाँ बहुत ज़्यादा होती है। नॉर्थ ईस्ट में जाओगे जैसे आपको फल मिलेंगे, जैसे बनाना है या मतलब आपका पाइन है, तो जूस इंडस्ट्री वहाँ पे स्थापित होगी। यहाँ पे भी हिमाचल में भी ऐसे प्रयोग देखे गए हैं, या जैसे आपने बहुत सारे मेगा फूड पार्क का नाम सुना होगा अलग अलग रीजन में, तो ये भी आप ऐसे पॉइंट इसमें बता सकते हो, इसका भी आपको फ़ायदा मिलता है। तो इसमें आप मैप बना के आराम से इसको दर्शा सकते हो, केस स्टडी भी लिख सकते हो। भारत में जो अवस्थिति की हम देखें तो मैंने मोटा मोटी लिखने के प्रयास किया है यहाँ पे, जैसे डेयरी उत्पाद कहाँ पे कहाँ पे है, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, और भी कई जगह हो सकते हैं, अपने आसपास का भी एग्जाम्पल दे सकते हो, ठीक है। इसमें मैं केस स्टडी लिखूंगा तो राजस्थान का या कहीं का अच्छा केस स्टडी होगा फूड प्रोसेसिंग की, वो लिख दूंगा। इसके अलावा फल सब्जियों में आप नॉर्थ ईस्ट भी लिख सकते हो, हिमालयन क्षेत्र है या हिमाचल है उनको बता सकते हो। मुर्गी, मांस मुर्गी में आंध्र प्रदेश या अन्य जो भी क्षेत्र है वो लिख सकते हो। राजस्थान भी इसमें आ, समुद्री उत्पाद है उसमें ये तटीय क्षेत्र हो गए, अनाज प्रसंस्करण का हो गया, ये चीज़ें आप इसमें बता सकते हो। इसके बाद में आती है कि आपूर्ति श्रृंखला से जुड़े हुए मुद्दे जो आते हैं वो क्या है कि खाद्य प्रसंस्करण उद्योग में आप जानते हो कि आपूर्ति श्रृंखला में उन सभी चीज़ों को शामिल करेंगे जो कच्चे माल से लेकर अंतिम उपभोक्ता तक तैयार माल के रूप में पहुंचते हैं। जैसे किसान है, किसान से लेकर किसान जो प्रोडक्ट पैदा करता है, उत्पाद करता है, उत्पादन करता है, उससे लेकर अंतिम उपभोक्ता तक किस प्रकार जो माल है सप्लाई होता है उसको आपूर्ति श्रृंखला में हम शामिल कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देखो, सबसे पहले कच्चा माल किस प्रकार उत्पादन किया जाता है, किसान इसमें इनपुट और आउटपुट करेगा, किसान कितना मतलब लागत, किसान की लागत आएगी, कितना फिर प्रोडक्शन होगा, उसके बाद में जो उत्पादन है उसका खरीद भंडारण होगा, और उसका सबसे पहले प्राथमिक प्रसंस्करण होगा, ठीक है। जैसे एग्जांपल के तौर पे गेहूँ है, गेहूँ का क्या करेंगे, यहाँ पे आटा बनाया जाएगा, आटा, फिर आटे का अलग उपयोग हो सकता है, आटे से मतलब क्या हो सकता है, ब्रेड भी बनाई जा सकती है या आटे का और भी प्रयोग हो सकता है। फिर ये जो प्रोडक्ट बनेगा इसका थर्ड प्रोडक्शन होगा, मतलब इससे भी कोई अच्छा प्रोडक्शन हो सकता है। फिर लास्ट में सप्लाई कहाँ पे होगा, उपभोक्ता के पास सप्लाई हो जाएगा। तो food processing industry ऐसे काम करती है सप्लाई चेन में, ठीक है। और इसमें प्रमुख रूप से जो आवश्यकता नीड किन चीज़ों की है food processing industry में, ये मुख्य रूप से इसमें अपवर्ड और डाउनवर्ड होते हैं। जैसे अपवर्ड में क्या होगा, अपवर्ड का मतलब होता है कि जैसे कोई food processing industry स्थापित करनी है, ठीक है, food processing industry स्थापित करनी है तो उसके लिए कच्चे माल का ढूंढना होता है। कच्चे माल कहाँ से लाएं हम, जैसे आपको कोई बेकरी उद्योग स्थापित करना है या कोई डेयरी प्रोडक्ट के लिए आपको food processing industry बनानी है, तो आपको ये देखना है कि अच्छा दूध कहाँ मिलेगा, अच्छा गेहूँ क्या कहाँ मिलेगा, अच्छा ड्राई फ्रूट उसका कहाँ मिलेगा। तो ये प्रक्रिया किस में आती है, अपस्ट्रीम में आती है। यानी आप, आप एक मतलब food processing industry स्थापित करना चाहते हो और उससे पहले आपको कच्चे माल चाहिए, तो कच्चे माल की तलाश करते हो आप, कहाँ से अच्छी लागत में मिल सकता है, सप्लाई चेन कैसी है वहाँ पे, ठीक है, किसानों से डायरेक्ट भी आप ले सकते हो, ऐसी चीज़ें आप इसमें आती है। तो इसमें होता है कच्चे माल तक पहुँच, और इसमें जो कच्चा माल तैयार किया जाता है उसकी निष्कर्षण की टेक्निक कौन सी है। कई बार ये देखा होगा ना कि जैसे हम किसानों से गेहूँ खरीदते हैं या किसान अपने जो भी प्रोडक्ट बेचते हैं उसमें मशीनें इतनी अच्छी नहीं हो पाती कि उसमें कचरा भी शामिल हो जाता है, तो उसकी फिर छटाई के लिए अलग से लागत होगी, जैसे उसको डायरेक्ट हम यूज में नहीं ले सकते, तो आप ये समझ पा रहे हो। इसके अलावा किसानों के साथ संपर्क किया जाता है इसमें, कच्चा माल भंडारण, परिवहन और इसकी जो भी आपके पास पास क्या होता है मशीनें भी होती है, अच्छी गुणवत्ता वाली जांच वाली मशीनें होती है, इसमें आपको अच्छा श्रम बल भी चाहिए। तो ये क्या होता है, किस में आएगा, जब भी आप कोई ऐसी इंडस्ट्री स्थापित करोगे तो ये अप अपस्ट्रीम में आएगा, ठीक है, अपस्ट्रीम में आएगा नहीं कच्चे, अभी तो आपने तैयार करना है, आपको इंडस्ट्री स्थापित करनी है, उससे पहले इतना तो रिसर्च और इतना डाटा आपके पास होना चाहिए कि आपको ये चीज़ें चाहिए। बाद में डाउन स्ट्रीम में क्या होता है, डाउन स्ट्रीम में अब प्रोडक्ट तैयार किया जाएगा, तो आपके पास अच्छी जो प्रसंस्करण की टेक्निक होनी चाहिए, अच्छी मशीनें होनी चाहिए, अच्छे आपके पास लोग होने चाहिए काम करने वाले, आपके पास अच्छी परीक्षण की सुविधाएं होनी चाहिए कि आप जो भी प्रोडक्ट तैयार कर रहे हो उपभोक्ता तक जाएगा तो क्या उसकी मतलब वैल्यू होगी। आपके पास सप्लाई चेन वितरण का भी साधन होना चाहिए, कार्यबल हो गया, संपर्क वितरण जाल होगा। तो ये तो आवश्यकता होती है किसी भी इंडस्ट्री के लिए। आपको डायरेक्ट ऐसा पूछा जा सकता है कि अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम मुद्दे बताइए। इसके अलावा खाद्य प्रसंस्करण उद्योग में ये किसी में भी काम कर सकता है। ये जो बैकवर्ड और फॉरवर्ड लिंकेज है ना, बहुत सारी चीज़ों में काम आते हैं, किसी भी इंडस्ट्री में या कोई प्रोडक्ट में, बहुत सारी जगह पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो इसमें मुख्य रूप से बैकवर्ड लिंकेजेस हम बात करें, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग में बैकवर्ड लिंकेजेस की बात करें तो कच्चा माल होगा, इसकी प्रसंस्करण की इकाई होगी, कनेक्टिविटी इसमें मुद्दे शामिल होंगे, ठीक है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम देखें कोई किसानों से जैसे माल खरीदा जाएगा, कच्चा माल, और उसको क्या करेंगे फिर एक प्रोडक्ट में बनाएंगे हम, कोई भी उत्पाद बनाएंगे तो उस उत्पाद के क्या निकलेंगे, कुछ अपशिष्ट भी निकलेंगे। ठीक है, उस अपशिष्ट को कहाँ यूज में लेना है वो भी देखना है। साइडवेज इनको बोलते हैं कि मिडेटरी चीज़ें भी होती है कि जो भी एक उत्पाद उधर होता है food processing industry में काम आता है तो उसकी जो अन्य प्रोडक्ट उससे निकलते हैं तो उनका क्या यूज में हो सकता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर देखें कि जैसे एक तरह से आप ये देखो कि कोई तिलहन है, उसका तेल निकाला जाता है, तो तिलहन के बाद में जो उसका कचरा बचता है जिसको खली बोलते हैं वो पशु के चारे में काम आ सकती है। आजकल ये जान रहे हो कि बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको बायोडीजल में, ईंधन में इस्तेमाल कर सकते हैं, ये भी आप साथ में बता सकते हो। फॉरवर्ड लिंकेज में ये होते हैं कि जैसे भंडारण हो गया, परिवहन नेटवर्क हो गया, खाद्य प्रसंस्करण और इकाइयों की बाजार तक इसकी कनेक्टिविटी कितनी होगी। ठीक है, तो बैकवर्ड और फॉरवर्ड लिंकेजेस आपको ये पता होना चाहिए। यानी बैकवर्ड का मतलब होता है कि पहले सबसे पहले कुछ हम बनाएंगे, कुछ प्रोडक्ट बनाएंगे और इसको सेल करेंगे फॉरवर्ड लिंकेजेस में। तो बैकवर्ड और फॉरवर्ड लिंकेजेस के बारे में भी कई बार पूछा जाता है, ये भी आपको पता होना चाहिए कि बैकवर्ड लिंकेजेस से जुड़ी हुई क्या चिंताएं आ सकती है। जैसे इस क्वेश्चन की बात करें कि खाद्य खाद्य जो प्रसंस्करण उद्योग है उसमें बैकवर्ड लिंकेजेस से जुड़ी हुई क्या क्या समस्या आ सकती है, तो आप किसान से लेकर जो कनेक्टिविटी की समस्या है वो सब बता सकते हो। बहुत सारे मुद्दे इसमें शामिल होंगे। इसके अलावा फॉरवर्ड लिंकेजेस में क्या क्या Supply chain की बाधाएं हो सकती है वो भी आप इसमें बता सकते हो। आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा भारत में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग में आपूर्ति श्रृंखला से जुड़ी हुई क्या क्या समस्या है, तो इसमें समस्या है कि जैसे एक तो हमारा हमने एपीएमसी एक्ट पढ़ा, एपीएमसी एक्ट में ये क्या लिखा हुआ है कि जो किसान है अपना प्रोडक्ट मंडियों में बेच सकता है, बीच में खुले बाजार में नहीं बेच सकता। तो आजकल तो थोड़ा सा इसमें सुधार हुआ है कि सब्जियों को इनको अनुमति दी है खुले बाजार में बेचने के लिए, लेकिन जो खाद्य इंडस्ट्री वाले हैं तो वो कहाँ से कच्चा माल खरीदेंगे, तो इसमें संकट आएगा कच्चे माल का। और आधारभूत ढांचा तो चलो इसमें ये पॉइंट तो सब में आएंगे। और खाद्यान्न और फल सब्जियों की हमारे यहाँ बर्बादी बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि वही बात है ना कि Supply chain सही नहीं है और लागतें अधिक है। किसकी, जैसे लागतें बहुत सारी लागतें हैं। food processing industry के लिए नई नई मशीनें चाहिए तो कहाँ से हम बाहर से आयात करते हैं, तो इनका समाधान होगा कि हम हमारे यहाँ बनाएं। मेक इन इंडिया आजकल काफ़ी चल रहा है। वो लॉजिस्टिक से समस्या समस्याएं हो सकती है, आपस में जुड़ाव की जो समस्या आती है। इसमें सुधार क्या हो सकता है, इसमें यह हो सकता है कि एक तो आजकल आप जानते हो जो कृषि के बिल आए तो उसमें सुधार देखा गया था कि प्रोडक्ट है डायरेक्ट कहाँ बाजार में बेचा जा सकता है। या आजकल कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग वगैरह ये चल रही है, डायरेक्ट सहकारी खेती या जो समझौता कृषि है वैसी चल रही है, तो उनका भी आप बता सकते हो यहाँ पे। इसके अलावा किसानों को प्रशिक्षण क्षमता विकास है, आधारभूत ढांचे का विकास है, मेगा फूड पार्क है, एफ डी इसमें सौ प्रतिशत कर दी गई है, मशीनों पर सब्सिडी दी, दी जा रही है। ठीक है, प्रोडक्शन के लिए भी जो स्कीम है वो आगे बताएंगे हम, उसमें भी काफ़ी चल रहा है। लॉजिस्टिक हब कनेक्टिविटी, आजकल कॉरिडोर बनाए जा रहे हैं ऐसे रेलों के या परिवहन के। ठीक है, सुपर मार्केट और ई कॉमर्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है। आजकल आपने देखा होगा बड़े बड़े शहरों में मॉल स्थापित किए जा रहे हैं, एक Supply chain मतलब बन रही है उनकी खुद ही एक Supply chain बन जाती है। ठीक है, ये बता सकते हो। इसके अलावा ये कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि इसमें समाधान क्या है, भारत सरकार की क्या प्रयास है। तो दोस्तों इसके अंदर इकोनॉमिक सर्वे बजट में हर बार नई नई चीज़ें आती रहती है, वो आप बता सकते हो। जैसे मेगा फूड पार्क है, ये 2008 में योजना बनी थी, इसमें बहुत सारी चीज़ें जोड़ी गई। मेगा फूड पार्क के बारे में आप पूरी डिटेल से और जान सकते हो। होमवर्क आपके लिए, आप थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल लेना, क्योंकि कई बार क्वेश्चन ये आ सकता है कि मेगा फूड पार्क किस प्रकार भारत में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग को में जो सप्लाई चेन की बाधाएं हैं या इनको कम कर सकता है, ऐसे क्वेश्चन आ सकता है। तो ये आप आज के लिए होमवर्क आपके लिए होगा कि इसको थोड़ा जानो, इसके आप थोड़े से डायग्राम और इसके नोट्स बनाओ, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। इसके अलावा पीएम किसान संपदा योजना है, इसके अंदर भी कई योजनाओं को एक साथ मिला दिया गया है। इसमें भी खेत से खुदरा बाजार तक जो कुशल आपूर्ति श्रृंखला है उसको सही करने के लिए बुनियादी ढांचा विकास की बात की जा रही है। इसमें क्लस्टर बनाए जाएंगे, एकीकृत कोल्ड चेन बनाने की बात चल रही है। ऑपरेशन ग्रीन चर्चा में रहता है हमेशा। पहले बजट में 2018-19 में क्या किया था, आलू टमाटर प्याज के लिए किया था, लेकिन आजकल बहुत सारी फल सब्जियों को इसमें शामिल कर दिया गया है। तो इसको food processing industry के साथ जोड़ा जा रहा है, ताकि जो कई बार आपने देखा हो ना कि कम कीमत के कारण किसान क्या करते हैं, आलू टमाटर टमाटर को सड़कों पर डाल देते हैं, तो न तो किसान को मूल्य मिल पाता है, न उपभोक्ताओं को जो अच्छा कम कीमत पर उनको प्राइस पर जो प्रोडक्ट मिल पाता है। तो सरकार ने अच्छा प्रयास किया कि अब क्या करेंगे, ऑपरेशन ग्रीन से ये सुधार करेंगे, किसानों को भी अच्छा मूल्य मिले और उपभोक्ताओं को भी अच्छी चीज़ें मिले। तो ये आप बता सकते हो। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग आपूर्ति श्रृंखला में सौ प्रतिशत एफ डी अब कर दी गई है। इसमें इसके अलावा मत्स्य अवसंरचना विकास निधि है, जिसमें क्या होगा, इस सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा food processing industry में योगदान दिया जाएगा। एक डेयरी प्रोडक्ट में भी एक ऐसी निधि है जो हम पढ़ रहे थे कल परसों में। इसके अलावा ये सबसे ज़्यादा चर्चा में आजकल उत्पादन लिंक्ड प्रोत्साहन योजना। इसमें क्या करेगा, क्या करना है कि जैसे आप कोई प्रोडक्शन कर रहे हो तो सरकार आपको उसके हिसाब से मतलब क्या कर रहे हैं, आपको सब्सिडी मिलेगी। यदि आप अच्छा काम करते हो तो आपको सरकार सब्सिडी देगी, सीधी सी बात है। और ये आजकल बहुत सारी इंडस्ट्री में इसको यूज में लिया जा रहा है। तो इस सेक्टर में ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए कृषि सेक्टर में निवेश किए जाएंगे। संस्थागत ऋण में आजकल जानते हो मुद्रा बैंक है, किसान क्रेडिट कार्ड है, ये सब चीज़ें इनसे जुड़ी हुई है। कौशल प्रशिक्षण जन जागरूकता है, गुणवत्ता जाँच हेतु लैब्स निर्यात बड़ा होगा, रिसर्च डेवलपमेंट, तो ये बहुत सारी चीज़ें इसमें आ गई है। ये चैप्टर भी काफ़ी बड़ा हो गया, बोलते बोलते थक गया हूँ एकदम। ठीक है, तो मिलते हैं एक और वीडियो में, और टेलीग्राम से पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। बहुत बहुत धन्यवाद।